बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायके को। मतलब मेरे पास तो हर तरफ शोर है रोस्टेड चाय का। ये होती क्या है, इसमें टेस्ट डेवलप कैसे करते हैं, इसमें जो टेस्ट है वो असल में आता कहाँ से है। अगर आप ये recipe बनाएंगे तो आप कहाँ पे गलती करेंगे, मतलब कि इस recipe को लेके ए टू ज़ी आज मैं आपको गाइड करूँगा। बहुत ही कड़क और मज़े की चाय बनती है। चलें जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे तीन चम्मच मैं चीनी ले, ले रहा हूँ क्योंकि चार कप मैंने चाय बनानी है, ठीक है। बर्तन जो आपका है वो बिल्कुल खुश्क होना चाहिए, उसके अंदर पानी एक कतरा भी हमें नहीं चाहिए, ठीक है। अगली चीज़ इसमें यहीं पे हम जो ऐड करेंगे वो है चाय की पत्ती, ठीक है। तो ये ढाई टीस्पून के करीब है, इसको आप कम ज़्यादा अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कर सकते हैं। Recipe में ख़ास बात यह है कि इसको खुश्क चीनी के अंदर ही आपने ऐड कर देना, ठीक है। फिर से बता दूं, बर्तन आपने बिल्कुल ड्राई लेना है, एक कतरा भी इसमें पानी नहीं होना चाहिए। फ्लेम मैंने ऑन कर दिया हुआ है। अब फ्लेवरिंग के लिए इसमें मैं दो इलायची यूज़ कर रहा हूँ, आप लौंग डाल लें, दालचीनी डाल लें, जो आपको पसंद हो, ये तो ऑप्शनल चीज़ है। मेन recipe ये है कि आपने लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर इसको पकाना है। चीनी जो है वो पिघलना शुरू हो जाएगी। अब नॉर्मली जब हम अकेली चीनी को इस तरह कैरमलाइज करते हैं, पिघलाते हैं, तो वो बहुत जल्दी जल सी जाती है, इकट्ठी सी हो जाती है। लेकिन इस सीन में पत्ती की मौजूदगी के अंदर ऐसा नहीं होगा। आप इसको जिस तरह मतलब पकाते जाएंगे ना, चीनी बहुत जल्द पिघल भी जाएगी, रूटीन से ज़्यादा जल्दी पिघल जाएगी। और दूसरी बात ये, ये क्रीमी हो जाएगी और ये फ्लफ़ी भी हो जाएगी, ठीक है। नॉर्मली मैंने आपको बताया जब चीनी को कैरमलाइज करते हैं तो वो इकट्ठी सी हो जाती है, जुड़ सी जाती है। लेकिन यहाँ पे आप देखें जैसे वो कॉफ़ी बीट करने से कॉफ़ी बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाती है ना, ये बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी आपको हो जाएगी। अब यहाँ पे गलती क्या होगी, आपने इसको ओवर कुक नहीं करना, ठीक है। हल्का सा हमने कैरमलाइजेशन जो होती है, जो कैरमलाइज चीनी को करते हैं, उसका फ्लेवर लेके आना आपने, जो पत्ती के अंदर भी आता है और चीनी के अंदर तो आएगा ही। आपने इसको हल्का सा ऐसे पकाना, जब ये फ्लफ़ी हो जाएगी तब आपने फ़ौरन फ्लेम को लो कर देना, ठीक है। लो कर देना फ़ौरन से, और तब आपने इसके अंदर दूध ऐड करना है। तो ये देख लें, फ्लेम मैंने कम कर दिया है ताकि चीनी जल ना जाए, बिल्कुल ब्लैक ना हो जाए। अब हमने इसके अंदर दूध ऐड करना है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे मैंने इसके अंदर तीन से चार कप दूध ऐड करना है, लेकिन पहले मैं एक से दो कप ऐड करूँगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एकदम से लगेगा कि चीनी जल गई है, ये तो इकट्ठी हो गई है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। आपने इसकी मिक्सिंग करनी है और बहुत ही आसानी से ये इसके अंदर मिक्स हो जाएगी, ठीक है। स्टार्ट में लगेगा कि ख़राब हो गया काम, लेकिन ऐसा नहीं होगा। ख़राब तब होगा जब आपने कैरमलाइजेशन में, कैरमलाइज चीनी को करने में टाइम ज़्यादा लगा दिया कि चीनी आपने जला दी। जलानी नहीं है, गोल्डन सुनहरी कलर करना है। उसके बाद आपने दूध ऐड कर देना है आधा, ताकि इसकी मिक्सिंग जो है हम आसानी से कर लें। तो यहाँ पे देखें बहुत ही शानदार खुशबू मुझे आ रही है, एक बहुत ही अजीब सी खुशबू जो आपने पहले कभी चाय में फील नहीं की होगी। बाकी दूध जो बचा था वो भी मैं इसमें ऐड कर लेता हूँ। ऑफ कोर्स जो बर्तन का कंगाल होता है उसको भी ऐड कर देते हैं ताकि जो दूध बर्तन के साथ लगा हुआ है वो भी ज़ाया नहीं हो, इससे हमारे रिज़्क में बरकत आती है।
अब आपने क्योंकि कच्चा दूध ऐड किया, कच्चा पानी ऐड किया, फ्लेम को हाई कर लेंगे, अच्छे से इसको पका देंगे। इसी तरह अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमें इनाम होता है। ये बार बार डोंगा इसलिए हिलाते हैं ताकि चाय जो वो ज़रा फ्लफ़ी सी हो जाए, झागदार सी हो जाए, ठीक है। चलते हैं फाइनल की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इसको आपने इस तरह से पोनी से पुन लेना है और उसके बाद तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमत देने और बढ़ते दूसरे माता मेरे प्यारे दोस्तों, शानदार Tea Recipe तैयार है, वायरल Tea Recipe तैयार है, रोस्टी Tea Recipe तैयार है। इसी तरह कॉफ़ी Recipe के लिए, कॉफ़ी विदाउट ओवन Recipe के लिए, कैपुचिनो Recipe के लिए, होममेड कैपुचिनो रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल के सेक्शन देखिए। दुआ में देखिए, अगली तक अल्लाह हाफिज़।